इसमें फंक्शन को डिफाइन करेंगे फंक्शन को रिलेशन के फ़र्म सो भी डिफाइन कर सकते हैं रिलेशन आर फ्रॉंक सेट ए टू असेट बी is said to be a function if every element of set A has one and only one image in set B यह basic definition होगे इसको relation के terms पर डिफाइन किया गया है इसको express करने के लिए हम लोग F such that A to B यह symbol लखेंगे इसको F mapping A to B में बोलते हैं और अगर इस तरह से यहां पर A का कोई element small A है B का कोई element small B है तो इसको symbolic form में हम लोग रहे हैं F is equal to B को भी represent कर सकते हैं इस form को represent कर सकते हैं अब यहां पर जो B है उसको हम कहेंगे image of A under F और A को बोलते हैं free image of B तो यह function की definition होगे इसमें भी domain range इसे तरह सरह रहेगा अगर domain range की बात करें तो domain जितने भी element यानि set A जो है आपका उसको हम domain बोलेंगे set B को co domain बोलेंगे और range जो है हम उस set को बोलेंगे जिसके set A की सारी images ने यानि कि all the images of elements of set A all the images of elements of set A अब इसको example से भी हम देख सकते हैं जैसे पीछे हमने एक example लिया रहा हम दो set ले ले लेंगे होई भी एक set हमारा A हो गया एक set हमारा B हो गया इसके element हमने ले लिए एक वान टू थ्री इसके element में ले लिए A B C D और सपोज ये इस तरह से connect हैं तो यहां पर जो डोमेन होगा डोमेन ओफ फंक्शन वह आपका हो जाएगा 123 और इसी तरह से को डोमेन जो होगा आपका को डोमेन में यह एलिमेंट हो जाएंगे जो सारे के सारे हैं यानि कि पूरा सेट भी हो जाएगा और रेंज में वही एलिमेंट हैंगे सेट भी के जो एक एक किसी भी एलिमेंट से कनेक्ट होंगे किसी तरह से यानि कि इसमें आपके अब इसके बाद जो कुश्चन गोर्ड में आता है वो टाइप सॉफ फंक्शन्स तो बेस्ट आता है इसमें से पहला आपका हो जाएगा वन वन फंक्शन्स वन वन को हम इंजक्टिव भी कहते हैं जैसा कि इसका नेम है वन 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 का मतलब दो सॉट्स हैं तो एक एलिमेंट एक एलिमेंट से कनेक्ट जाए वन टू थी ए बी सी और यह इस परिया से कनेक्ट हैं अब वन वन फंक्शन को अगर में कोश्चन में सावब करना है तो हम क्या लेंगे इसमें जो function हमें question में given होगा उसी से हम fx1 is equal to fx2 condition ले लेंगे if fx1 is equal to fx2 और इप prove करेंगे that x1 is equal to x2 अगर ऐसा होता है तो function जो है one one होगा या injective function होगा इसके बाद में second आपको आता है on to इसको हम subjective भी बोलते है subjective function में क्या अगर कोई भी function आपको y is equal to fx के form में लिया है और आप उसको x is equal to fy के form में express कर बाते हैं तो that will be a on to function और subjective function आप जो question आता है एक्जाम में बोर्ड question डैट इस कि इनवर्ट बिल function पर आता है कि इनवर्ट बिल function पर आएगा और यह पॉइंवर्स आप एनी function किसी function का इनवर्स निकालने को आजकता है इनवर्ट बिल function दभी होगा जब वह one one भी हो और on two भी हो जब दोनों को satisfy करेगा कि इनवर्स पाइंड कर लेंगे अभी इसकर में एक्पर वाइस किसी function दोनों कुरूफ करेंगे और दोनों कूफ करने के बाद जब वांट बार रिजल्ट आया का वह जिसे हम कि इनवर्स फाइंड करेंगे अभी इसका हमें एक्सांपील भी देंगे एक्सांपिल की हिए प्र एक फंक्षन और भी है अंड़ डेट इस दा मेंडी वंग फंक्षन मेंडी फंक्षन क्या है इसमें 260 है मारे पास अगर इसमें कुछ elements है मैं बस 1 2 3 4 और इसमें है A B C तो इसमें कोई भी एक दो element जो है हमकी image सेम होगी जैसे हमने यह बनाया 1 और 3 1 और 3 दोनों की image होगी और बाकी जो है अलग से connect होंगे लेकिन दो element ऐसा जरूर होंगे जिनकी की वी में image होगी तो इस तरह का function जो आपका मेनी बन function हो जाएगा और फिर एक इंटू function भी आता कि इंटू function में क्या है अगर कोई ऐसा element जो है सेट वाई का जिसकी कोई image नहूं हो पहले वाले सेट एक्स में या यह में चैसे की तो सेट हमने ले लिए ए बी इसमें हमने 123 ले लिया और इसमें हमने ए, बी, सी, डी ले लिया तो यह तो connect है लेकिन एक element यहां में बच रहा है डी जिसकी की कोई भी प्री image नहीं है सेट ए में तो ऐसा function इंटू function जाएगा मेनी बन और इंटू पर निमेरिकल नहीं आता है question आपका इन topics तो ही आएगा 1-1 on to and invertible अब इसके question कहें solve करेंगे जैसे की कोई भी question ले लेते हैं show that the function y is equal to 3x minus 2 on x plus 2 is invert will यह गोर्ड का ही question है and find its inverse तो inverse में invert will प्रूफ करने में दोनों solution आ जाएगा 1-1 भी आ जाएगा on to भी आ जाएगा invert will को फंक्शन तभी होता है जब वह 1-1 भी हो और on to भी हो अभी मैंने condition में प्रूफ करने के लिए जो function हमारा वाई है उसको हम fx ले लेंगे 3x minus 2 upon x plus 2 इसके बाद में जो condition लेते हैं fx1 is equal to fx2 fx1 fx2 class level में प्रॉजिक हैं इसे करेंगे x की जगे x1 और x2 substitute कर देंगे 3x1 minus 2 x1 plus 2 3x2 minus 2 upon x2 plus 2 उसको तुदा सॉल करेंगे cross multiply लेते हैं 3x1 x2 plus 6x1 minus 2 x2 minus 4 3x1 x2 plus 6x2 minus 2 x1 minus 4 अब इसमें से कुछ quantities cancel out हो जाएंगे यह cancel out हो गई 6x1 और 2x1 यह आपको हो जाएगा 8x1 और इस तरह से 8x2 तो x1 is equal to x2 आ गया it means it is 11 क्योंकि 11 की condition यही थी अगर हम fx1 is equal to fx2 लेके चलते हैं x1 is equal to x2 आ जाना चाहिए रिजल्ट में फिर 11 के बाद में on to prove करते हैं on to के लिए जो मारा function था original function को लेते हैं y is 3x minus 2 upon x plus 2 यहां पे जो function it is in the form of y is equal to fx यानि y जो है वो x का function है अब हमको prove यह करना है कि x जो है वो y का function बन जाए यानि यहां पे केवल x आ जाए और इधर पूरा y का function आ जाए इसके लिए इसको हम cross multiplier के solve करेंगे xy plus 2y is equal to 3x minus 2 x कटर में एक साइड में कर लेंगे xy minus 3x minus 2 minus 2y और taking x common y minus 3 is equal to minus common ले लेंगे 2 plus 2y यहां से x आपको आजाएगा minus 2 plus 2y upon y minus 3 अब हम यह देख रहे हैं कि that function x था y के turns में आ गया इधर cable x है और y का function आ गया it means we can express it in x is equal to fy form तो यह on to हो गया अब one one भी हो गया on to भी हो गया therefore it is invertible function यह function invertible होगा और जब यह invertible होगा तो invertible मोगा जब हम इसका inverse लिखना होगा inverse कैसे लिखेंगे f inverse x लिखेंगे और यह जो last पर result हाया था हमारा इसमें हम y को replace कर देंगे x से जहां जहां पर y होना x लिख देंगे 2 plus 2x upon x minus 3